जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। मैं आज आपको भारत का मैप याद कराने वाला हूं, वो भी बहुत ज़्यादा फनी वे में। आप लोग अगर परेशान हैं, भारत का मैप याद नहीं हो रहा, तो लिटरली ये वीडियो देखने के बाद आपको भारत का मैप याद नहीं बल्कि रट जाएगा, आप दूसरों को सिखा सकते हैं भारत का मैप। तो बिना किसी देरी के चलिए शुरू करते हैं। तो हम शुरू करेंगे भारत का मैप, वो भी नीचे की साइड से। आप चाहे तो अपने खुद के स्टेट से भी शुरू कर सकते हैं, बट नीचे से स्टार्ट करना थोड़ा आसान रहता है। तो चलो स्टार्ट करते हैं नीचे से। तो आपको सबसे नीचे क्या दिख रहा है भाई? मुझे तो एक करेला दिख रहा है। ये करेले की शेप का नाम है इसका केरला। तो आपको पहला राज्य याद करा दिया मैंने, केरला। तो केरला ये करेले की शेप का है, तो ये इसलिए इसका नाम हो जाएगा केरला। अब देखिएगा इसके बाजू में आप देखेंगे तो इसके बाजू में देखिएगा, आपको मैं एक चीज बताऊं, भारत माता के चरणों में आप क्या चढ़ाते हो? तो उमूमन तौर पर आप लोग लड्डू चढ़ाते हो और हम भी लड्डू चढ़ाते हैं, तो इसलिए लड्डू से इसका नाम हो जाएगा तमिलनाडु। किसका नाम हो जाएगा? नीचे वाले राज्य का तमिलनाडु। होप सो ये भी याद हो गया होगा। तो मैंने आपको दो राज्य याद करवा दिए। इसके बाद अगर लड्डू खा ही लिया है आपने, तो लड्डू खा के आप हो गए थोड़े से अंधे। कैसे हो गए? अंधे हो गए। तो अंधे से ये ऊपर वाला हो जाएगा आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश, जबकि लड्डू खाने से आप सेहतमंद होते हो, लेकिन हमें ट्रिक से याद करना है, तो ये हो जाएगा ऊपर वाला आंध्र प्रदेश। तो सबसे पहले आपने करेला खाया, करेला के बाद आपने लड्डू खाया भारत माता के चरणों वाला, और फिर उसको खाने के बाद आपकी आंखों में प्रॉब्लम हो गई और आप हो गए अंधे, जिससे बन गया आंध्र प्रदेश। तो आपने तीन राज्य बड़ी आसानी से याद कर लिए। और उसके बाद देखिए, आपने करेला तो खा लिया, करेला खाने के बाद अब आप जो है ना गाना गाना शुरू कर दिया आपने। देखो करेला खाया, करेला खाना खाया, आप अंधे हो गए, अंधे होने के बाद आप गाना गाना शुरू कर दिया आपने। आप बहुत फनी वे में गाना भी गा रहे हैं, माते के चरणों में आप भक्ति कर रहे हैं, तो गाना गा रहे हैं, तो गाना गाने से ये हो जाएगा तेलंगाना। तेलंगाना, तेलंगाना याद हो गया ना आपको, ये हो जाएगा तेलंगाना। तो ये पूरा राज्य तेलंगाना है। और जब माता के चरणों का लड्डू खा के आपने गाना गाया तो उसके बाद आप हो गए महान। तो महान से हो जाएगा महाराष्ट्र। क्या हो जाएगा? महाराष्ट्र। तो इतने फनी वे में चीज़ों को याद करो तो महाराष्ट्र भी आपको अब याद हो चुका है। अच्छा देखिएगा, जब आप महान हो चुके हैं तो अब आप जो है अलग-अलग तरीके से नाटक दिखाओगे, अलग-अलग तरीके का आप करतब दिखाओगे। तो नाटक दिखाने से नीचे वाला हो जाएगा कर्नाटका, कर्नाटका। ठीक है, तो आपने कर्नाटका भी देख लिया, आपने केरला भी देख लिया, आपने तमिलनाडु भी, आंध्र प्रदेश भी, और आपने तेलंगाना के साथ महाराष्ट्र भी देख लिया। अब देखिएगा, जब आप भाई नाटक दिखा रहे हैं तो नाटक दिखाते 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 आप जो है कौवा बन गए। क्या बन गए? कौवा। कौवा, कौवा सबसे छोटा पक्षी भी होता है, तो कौवा बन गए, तो कौवा से इसका नाम हो गया गोवा।
देखिएगा कितनी वे में, कितने आसान वे में आपने नीचे के ऑलमोस्ट सारे राज्य याद कर लिए। तो देखिएगा एक बार मैं आपको रिकॉल करा के दिखाता हूं। तो ये है आपका केरला, करेले की शेप का केरला। फिर आपने माता के चरणों का लड्डू खाया जिससे नीचे वाले स्टेट का नाम हो गया तमिलनाडु। और ऐसा करके आपकी आंखों में प्रॉब्लम हो गई और आप हो गए अंधे, तो जिसकी वजह से ऊपर वाला हो गया आंध्र प्रदेश। और ऐसा करने के बाद आपने फिर क्या किया, गाना गाना शुरू कर दिया। तो गाना गाने से ये हो जाएगा तेलंगाना। और गाना गा के आप माता का हो गए महान, तो महान से हो जाएगा महाराष्ट्र। और जब आप महान हो चुके हैं तो फिर आप क्या कर रहे हो, अलग अलग तरीके का करतब दिखा रहे हो, नाच रहे हो, गा रहे हो, जिसकी वजह से ये नीचे वाले राज्य का नाम हो गया कर्नाटका। और कर्नाटका के बाद आपको पता है कि चूड़ियाँ जो होती है छोटी वाली, कोवा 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 होता है बहुत छोटा, और हमारा ये राज्य भी बहुत छोटा है, तो छोटा कोवा, कोवा सा हो गया गोवा। होप सो ये आपको याद हो चुका है। चलिएगा अब हम थोड़ा ऊपर की तरफ को चलते हैं। तो ऊपर की तरफ को आपको अब मैं याद कराता हूं इस तरफ से। देखिएगा भारत का सबसे बड़ा राज्य, अगर आपसे पूछा जाए कौन सा सबसे बड़ा राज्य है, तो ये तो हम सभी को पता होता है, राजस्थान सबसे बड़ा राज्य है क्षेत्रफल के हिसाब से। तो ये राजस्थान है क्योंकि यहाँ पर राजाओं का वास था, यहाँ पर बहुत सारे राजा गुजरे हैं, जिसकी वजह से इसका नाम हो गया राजस्थान, राजाओं का स्थान है ये, ये राजस्थान हो गया। ठीक है, अब बहुत सारे राजा जो थे गुजर गए, मर गए, खत्म हो गए, तो राजा के गुजरने से बन गया गुजरात। क्या बन गया ये, गुजरात। देखिएगा नीचे वाला राज्य क्या हो जाएगा, गुजरात। तो ये राजस्थान, राजस्थान के नीचे क्या है, गुजरात। अब देखिएगा आपको पता है कि मध्य प्रदेश जो है भारत के कहाँ है, मध्य में है। कहाँ है, मध्य में है। तो मध्य में होने की वजह से ये बीच में आ जाएगा, तो ये है मध्य प्रदेश। देखिएगा आपको मैंने मध्य प्रदेश भी बता दिया, राजस्थान भी, गुजरात भी। तो हम लगभग ऊपर की तरफ को जा रहे हैं, बहुत जल्दी खत्म कर देंगे। अब आपको पता है, आपको क्या पता है, आपको ये पता है कि मध्य प्रदेश के ऊपर अगर उत्तर की बात करें तो मध्य प्रदेश के उत्तर में, कहां पर उत्तर में है उत्तर प्रदेश। ये उत्तर प्रदेश है बाबू, यहाँ पर योगी जी डंडे मार मार के बुलडोजर चला देते हैं। तो उत्तर प्रदेश हो गया ऊपर वाला। ठीक है, उत्तर प्रदेश के बाद आपको पता है खंड है ऊपर एक छोटा सा खंड जिसका नाम है उत्तराखंड। ये मेरे पास रहा उत्तराखंड। देखिएगा उत्तराखंड मेरे पास ऊपर वाला हिस्सा आ गया। अच्छा, उत्तराखंड के बाद अगर मैं आपको बताऊं क्या होने वाला है, एक्चुअल में क्या है, हरी हरी एक स्टेट मेरा ऐसा भी है जो हरा हरा है, जिसको मैं कहता हूं हरियाणा। देखिएगा ये है हरियाणा।
जो आप देख रहे होंगे उत्तर प्रदेश से भी सटा हुआ है और राजस्थान से भी सटा हुआ है। तो ये है मेरा हरियाणा। अच्छा, हरियाणा में एक छोटा सा ये गुल्ला सा दिख रहा होगा, गुल्ला सा, है ना। ये गुल्ला जो है ना, एक तरह से, एक तरह, एक तरह से क्या, ये तो दिल्ली है, अपनी दिल्ली, राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली। ये छोटा सा गुल्ला जो है ना, ये दिल्ली है। तो दिल्ली तक आपने चीजें समझ ली। अब थोड़ा सा ऊपर चल लेते हैं। जब ऊपर जा ही रहे हैं तो चीजें खत्म करके ही आएंगे बाबू, ऐसे नहीं आएंगे। तो सबसे ऊपर देखिएगा, सबसे ऊपर क्या है, ये सबसे ऊपर आता है, पहले ये जम्मू कश्मीर हुआ करता था, लेकिन अब इसके दो हिस्से हो गए। तो ऊपर वाला हिस्सा आता है लद्दाख का। किसका आता है ऊपर वाला हिस्सा, जल्दी से बताओ, लद्दाख। अरे ये तो छोटा हो गया, इसको बड़ा कीजिएगा बाबू, बड़ा। तो यह है लद्दाख, ये ऊपर वाला हिस्सा का आएगा लद्दाख का। इसके बाद ये जो हिस्सा बचा, ये जो हिस्सा बचा, ये है जम्मू कश्मीर। क्या है ये? जम्मू कश्मीर। तो लद्दाख आपको पता चल गया, जम्मू कश्मीर। और आपको पता है जम्मू कश्मीर की अगर बात करें तो वो भाई बर्फ से ढका हुआ होता है, और बर्फ को बोलते हैं हिम। और आप ये देखेंगे कि लद्दाख के आंचल में नीचे वाला राज्य है, नीचे वाला राज्य किसके आंचल में है? लद्दाख के आंचल में है, इसलिए बोलते हैं इसको। आ, जम्मू कश्मीर से ले लो हिम और लद्दाख से ले लो आंचल, तो बन जाएगा हिमाचल। तो ये है हिमाचल प्रदेश। देखिएगा कितनी अच्छे से आपको याद हो गया है ना। तो आपको मैंने सब याद करा दिया, जम्मू कश्मीर भी हो गया, लद्दाख, हिमाचल प्रदेश। अच्छा एक चीज तो और बचा, आपको पता है कि यहाँ से नदियां निकल के जाती हैं और पांच नदियां जो हैं इसके अंदर से निकल के जाती हैं। ये जो राज्य है इसका नाम रखा गया है पांच नदियों की वजह से पंजाब। मैं एक अलग कलर ले लेता हूँ, ये हिस्सा आप देख रहे हैं तो ये है पंजाब का। तो पंजाब भी बाबू आपने याद कर लिया, लद्दाख हो गया, जम्मू कश्मीर हो गया, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, हरियाणा, पंजाब और राजस्थान, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, सब हो गया। अब किधर की तरफ को वार करें? अब वार करते हैं ये वाले हिस्से पे जो नीचे की तरफ को थोड़ा सा छिपा हुआ है। अरे कहाँ गया रे ये वाला? आपको पता है ये वाला हिस्सा जो है, ये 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 अरे रुक ना रुक ना रुक गया। <laughs> देखिएगा ये हिस्सा जो है एक्चुअल में किसका है? ये है बिहार का। तो ये हिस्सा आया था बिहार। अच्छा बिहार से ही आपको पता है ना, बिहार से ही झारखंड अलग हुआ था। तो ये नीचे वाला हिस्से में झाड़ियां हैं, <laughs> ऐसा कहा जाता है ना, झारखंड में झाड़ियां झाड़ियां होती हैं, तो झाड़ियों वाला राज्य झारखंड। झारखंड देखिएगा नीचे वाला राज्य क्या हो गया? झारखंड हो गया। अच्छा झाड़ियों में पक्षी होते हैं और पक्षी उड़ जाते हैं, तो उड़ने से हो जाएगा उड़ीसा।
तो ये राज्य हो जाएगा उड़ीसा। तो बिहार आपने देखा, बिहार के नीचे क्या था? झारखंड था, क्योंकि झाड़ियां थी, और झाड़ियों के बाद हो गया उड़, पक्षी गए उड़, झाड़ियों में से निकल गए, नाम हो गया उड़ीसा। अच्छा, इसके बाद आप एक चीज और देखें, वो क्या है, हमारे पास एक राज्य ऐसा भी है जो बहुत सारे अलग-अलग राज्यों से जुड़ा हुआ है। हम इसने उसको बोलते हैं छत्तीसगढ़। क्या बोलते हैं? गढ़। वो राज्यों से जुड़ा हुआ गढ़ है, इसलिए उसका नाम है छत्तीसगढ़। देखो ये भी याद हो गया, तो छत्तीसगढ़ भी याद हो गया आपको। वाह, आपको सब याद हो गया। अच्छा, इसके बाद आपको बता, बिहार से एक राज्य और अलग हुआ था जो बंगाल की खाड़ी से सटा हुआ है, जहां से हमारी गंगा जी निकल के जाती हैं। इसका नाम है पश्चिम बंगाल। क्या नाम है इसका? पश्चिम बंगाल। तो पश्चिम बंगाल भी आपको याद हो गया। तो इतने सारे घिचपिच घिचपिच सी हो गई है, आप सोच रहे होंगे क्या घिचपिच घिचपिच कर दी, तो भाई मैं आपको दोबारा से रिवाइज करा दूंगा, आप टेंशन ना लें। तो ये है पश्चिम बंगाल, ये नीचे का हिस्सा कैसा है? पश्चिम बंगाल। तो मैं इसको अब देखिएगा, बहुत सारे हो गए ना, इसको मिटा दो यार, अब अब मिटा दो इसको। मिटा करके अब हम पश्चिम बंगाल तक पहुंच चुके हैं। वापस में रिवाइज करते वक्त सबको एक बार और देख लेंगे माता के नाम पर। तो ये आपने देख लिया, ये राज्य, इसका नाम था पश्चिम बंगाल, ठीक है। अच्छा, ये ऊपर अंगूठे की तरह आपको ऊपर कुछ उभरा हुआ दिख रहा है, हाँ दिख रहा है भाई, यही तो है अपना सिक्किम। क्या है ये? सिक्किम। सिक्किम, ये राज्य हमारा सिक्किम है, ठीक है। इसके बाद जो एरिया आता है ये वाला, इसको बोलते हैं सेवन सिस्टर्स रीजन। क्या बोलते हैं इसको? सेवन सिस्टर्स रीजन। इसको बहुत अच्छे से तैयार करते हैं। सेवन सिस्टर रीजन्स को थोड़ा सा मैं जूम करके आपको दिखाना चाहूंगा ताकि आप इसको और अच्छे से याद कर लें। तो मैं इसको कर देता हूं डेढ़ सौ परसेंट पे, ठीक है। अब देखिएगा, सेवन सिस्टर रीजन्स की तरफ को आ चुका हूं मैं। इसको भी बहुत फनी वे में, एक मामी है जिनका नाम है अरुणा, उससे मैं आपको सब याद करा दूंगा। देखिएगा, एक मेरी मामी थी जिनका नाम था अरुणा, तो मैं लिख देता हूं अरुणा, अरुणा मामी। अगर आपने ये समझ लिया तो आपको सब याद हो जाएगा बाबू, सब याद हो जाएगा। कैसे याद होगा देखो बताता हूं जल्दी से। आपको अरुणा मामी के बारे में बताता हूं। अरुणा का मतलब है अरुणाचल प्रदेश। तो ये जो ऊपर वाला एरिया है ना, ये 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 यहाँ जाके जो खत्म हुआ, ये है पूरा का पूरा, ये है अरुणाचल प्रदेश। क्या है ये? अरुणाचल, अरुणाचल प्रदेश। होप सो याद हो गया होगा ये भी। अरुणा, अरुणा के बाद आता है ना, ना मतलब होता है नागालैंड। तो इसके नीचे को जो सटा हुआ है ना, ये ये है नागालैंड, नागालैंड। ओहो हो, मजे आ गए भाई ट्रिक में। इसके बाद में आता मा मी, मा मतलब मणिपुर और मी मतलब मिजोरम। इसके बाद आता है मणिपुर, तो ये हिस्सा है मणिपुर का। क्या है ये? मणिपुर।
और इसके बाद नीचे वाला जो आता है ये ये आता है मिजोरम, मिजोरम। बस बात खत्म। अब देखिएगा, इतना होने के बाद अगर भाई तुम्हें आ, समझ नहीं आया तो मुझे नहीं पता फिर कैसे समझ आएगा, आप लोग खुद से भी देखें। लेकिन मुझे लगता है कि ये सब सम है। क्या है ये? सम है। सम से बन जाएगा असम, सम से क्या बन जाएगा? असम। तो ये मेरे पास जो बचता है ये वाला, ये सारा का सारा क्या है? ये असम। अच्छा, असम के बाद क्या हुआ ना, आ, मेघ आ गए, मेघ आ गए और बारिश पड़नी शुरू हो गई। तो मेघ के आने से बन गया मेघालय। तो ये हिस्सा जो है ये है मेघालय का, किसका है? मेघालय। तो ये भी आपको पता लग गया होगा मेघालय। मेघालय के बाद अब कुछ नहीं बचता है, पूरा हिंदुस्तान आपको रट गया। अब एक हिस्सा बचता है छोटा सा ये वाला जो मेघालय के नीचे है, इसको बोलते हैं त्रिपुरा। क्या बोलते हैं इसको? त्रिपुरा। तो आपको सेवन सिस्टर्स रीजन भी मैंने आपको याद करा दिया। ऊपर की तरफ है नागालैंड, सॉरी अरुणाचल प्रदेश, फिर नागालैंड, फिर मणिपुर, फिर मिजोरम, फिर उसके बाद त्रिपुरा, मेघालय और असम। ये आपके पास सिक्किम आ चुका है। सिक्किम के बाद अब फिर से नीचे की तरफ से शुरू करते हैं तो वही करेले की तरह है ये शेप जिसका नाम है केरला। करेला खाने के बाद मैंने भारत माता के चरणों का लड्डू खाया, जिससे नीचे वाले स्टेट का नाम बन गया तमिलनाडु। और ऐसा करके मेरी आंख कमजोर हो गई, मैं अंधा हो गया, तो जिसकी वजह से ऊपर वाले राज्य का नाम, इसका नाम हो गया आंध्र प्रदेश। और अंधा होने के बाद में मैंने माता के गाने गाने शुरू कर दिए, भजन करना शुरू कर दिया, कीर्तन करना शुरू कर दिया, जिसकी वजह से इसका नाम बन गया तेलंगाना। और मैं ऐसा करके महान बन गया, तो ये ऊपर वाला बन गया महाराष्ट्र। और मैं फिर अलग अलग तरीके के करतब दिखाने लगा, नाटक करने लगा, जिसकी वजह से ये राज्य बन गया कर्नाटका। और आपको बताना जो पक्षी होते हैं ना, वो छोटे छोटे पक्षी जैसे कौवा, कौवा बहुत छोटा होता है, तो हमारा एक राज्य है जो कि बहुत छोटा, जिसका नाम है गोवा। तो ये छोटा सा राज्य बन जाएगा गोवा। इसके बाद आपको बताया कि भारत के मध्य में, मध्य में एक राज्य है जिसका नाम है मध्य प्रदेश। तो मध्य प्रदेश के ठीक उत्तर की अगर बात करोगे तो उत्तर में है उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश भी आपको समझ में आ गया। अच्छा, आपको पता है भारत का सबसे बड़ा राज्य क्षेत्रफल से वो है ये, जिसको आप कहते हो राजाओं का स्थान, जिसको कहते हैं राजस्थान। और राजाएं सब, राजा जो थे लगभग सब मर चुके हैं, गुजर चुके हैं, तो गुजरने से बन जाएगा नीचे वाला गुजरात। ठीक है, इसके बाद यहाँ देखेंगे बिहार, और बिहार से अलग हुआ है एक राज्य जिसमें झाड़ियां थी, जिसको आप कहते हो झारखंड। और झारखंड के अंदर पक्षी होते हैं, पक्षी गए उड़ और बन गए नीचे वाले राज्य का नाम उड़ीसा। और आपको पता है ये राज्य जो है ये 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 बहुत सारे अलग अलग राज्यों से जुड़ा हुआ है। तो ये राज्यों से जुड़ा हुआ एक राज्य है जिसका गढ़ है, तो आप ये कह सकते हो ये है छत्तीसगढ़। ठीक है, इतना याद होने के बाद आप आ चुके हैं फिर इधर जहां पर बंगाल की खाड़ी है। तो आपको पता बंगाल की खाड़ी जो है वो पश्चिम बंगाल के अंत में है।
उसके बाद आपने देखा कि ये उभरा हुआ सिरा ऊपर की तरफ को सिक्किम है। सिक्किम के बाद अब आप आ चुके हैं सेवन सिस्टर रीजन्स के अंदर, और सेवन सिस्टर रीजन्स में आपको मैंने अरुणा मामी से ये सब याद करवा दिया। इसके बाद ऊपर की तरफ को आते हैं तो नया बन चुका है ये केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख, उसके बाद जम्मू कश्मीर, और जम्मू कश्मीर में जमती है बर्फ, और लद्दाख के अंदर, लद्दाख के अंदर, लद्दाख के आंचल में है नीचे वाला राज्य, इसलिए हो जाएगा हिमाचल नीचे वाला। और आपको बताओ उत्तर प्रदेश के ऊपर एक खंड है जिसका नाम है उत्तराखंड, और पांच राज्यों, सॉरी पांच नदियों वाला एक राज्य जिसका नाम है पंजाब, और एक हरा हरा राज्य है जिसका नाम है हरियाणा, जिसके अंदर हमारी राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली समाई हुई है साइड से। तो कैसी लगी आपको वीडियो कमेंट करके जरूर बताएं, और जितना हो सके वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.